नमस्कार दोस्तों, मैं सुजीत पांडे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं all exam guide Guru YouTube channel पर। दोस्तों टोटल है ढाई सौ क्वेश्चन, ये देख लीजिए, मैं आपको एक बार दिखा भी देता हूं। टोटल है ढाई सौ क्वेश्चन है, mcq वो भी किसके हैं, biology के। ये देखिए ढाई सौ से ज़्यादा ही है, ये टू फिफ्टी नाइन का क्वेश्चन है, ढाई सौ से ज़्यादा क्वेश्चन है। पचास पचास करके मैं आपको mcq कराऊंगा। तो यदि आप चैनल पर पहली बार जुड़े हैं, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, और रोज आपको जो है पचास पचास क्वेश्चन करके ढाई सौ क्वेश्चन मिलने वाले हैं। स्टार्ट करते हैं। आज के जो पचास क्वेश्चन है इसमें से आपके कितने क्वेश्चन सही आ रहे हैं कमेंट करके बताइएगा। पहला क्वेश्चन आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, कमेंट करिए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा पहले क्वेश्चन का। पेनिसिलिन किससे निकाला जाता है? चार ऑप्शन आपके सामने हैं, सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, फफूंदी से निकाला जाता है पेनिसिलिन, फफूंदी। क्वेश्चन नंबर दो देख लेते हैं, ये रहा आपका स्क्रीन, आपकी स्क्रीन पर पढ़िए क्या लिखा हुआ है। एक रोगी में प्रतिजैविक का क्या प्रभाव पड़ता है? यदि कोई रोगी हो उसमें प्रतिजैविक का क्या प्रभाव पड़ता है? तो यदि आप रोगी हैं और आप में प्रतिजैविक का क्या प्रभाव पड़ेगा, वह जीवाणुओं की वृद्धि को रोकेगा। ऑप्शन नंबर फोर सही आंसर हो जाएगा, जीवाणुओं की वृद्धि को रोकेगा। क्वेश्चन थोड़ी टफ हैं, कुछ कुछ क्वेश्चन बहुत टफ मिलेंगे आपको जो आपने देखे नहीं होंगे, यूपीएससी लेवल के क्वेश्चन है इसमें। रक्त के स्कंदन में कौन सहायता करता है बताइए, क्या हो जाएगा सही आंसर? तो ये बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, रक्त प्लेटलेट्स। क्वेश्चन नंबर चार देख लेते हैं, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। कौन सा तत्व पौधों में पानी और कैल्शियम के अवशोषण को बढ़ाता है? क्या हो जाएगा सही आंसर? तो आपको बता दूं बोरोन, ऑप्शन नंबर दो, बोरोन जो है पानी में कैल्शियम और ऑक्सीजन के अवशोषण को बढ़ाता है, बोरोन इसका सही आंसर हो जाएगा, याद रखना, ठीक है, बोरोन सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पांच देख लेते हैं, ये रहा आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर पांच। प्रकृति में खुले में रखने पर निम्नलिखित में से कौन सी लकड़ी सबसे अधिक जल्दी खराब हो जाएगी? क्या हो जाएगा सही आंसर? तो सही आंसर इसका क्या हो जाएगा? यदि आप प्रकृति में लकड़ियों को खुला रख देंगे तो जो रसदार लकड़ी होगी ना, रसदार, ऑप्शन नंबर तीन इसका सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर तीन, रसदार लकड़ी सबसे जल्दी खराब हो जाएगी। अगला प्रश्न देखिए क्वेश्चन नंबर छह, निम्नलिखित में से कौन विस्तृत स्पेक्ट्रम प्रतिजैविक है? एंटीबायोटिक इनमें से कौन है जो आपको ऑप्शन दिए गए हैं, बताइए क्या हो जाएगा इसका सही आंसर? क्वेश्चन नंबर छह, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? एप्सिलिन, एप्सिलिन इसका सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर तीन इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सात देख लेते हैं, सातवां क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर। हमारे दांत और अस्थियां आमतौर पर किससे बने होते हैं, बताइए क्वेश्चन नंबर सात का क्या आंसर हो जाएगा? हमारे दांत एवं अस्थियां सामान्य तौर पर किससे बने होते हैं? तो सही आंसर हो जाएगा ट्राई कैल्शियम फास्फेट से बने होते हैं हमारे दांत एवं अस्थियां, याद रखना। ऑप्शन नंबर वन यहां पर सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर आठ, ये रहा आपकी स्क्रीन पर।
निम्नलिखित में से किसके अंगोरा, किससे अंगोरा ऊन निकाली जाती है बताइए। अंगोरा ऊन जो ऑप्शन दिए इनमें से किससे निकाली जाती है, क्या हो जाएगा सही आंसर? तो सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर फोर, अंगोरा ऊन जो है बकरी से निकाली जाती है, याद रखना बकरी से, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नौ देख लेते हैं, ये रहा आपकी स्क्रीन पर, बताइए क्या हो जाएगा सही आंसर। महिलाओं में पुरुषों की अपेक्षा निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी होने की प्रवृत्ति अधिक होती है? क्या बीमारी अधिक हो सकती है महिलाओं में पुरुषों की अपेक्षा? चार ऑप्शन आपके सामने हैं, तो सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर फोर, गाठिया। गठिया रोग महिलाओं में अधिक होता है पुरुषों की अपेक्षा। क्वेश्चन नंबर दस देख लेते हैं, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। पीयूष ग्रंथि कहां पर स्थित होती है? बताइए क्या आंसर सही हो जाएगा इसका। पीयूष ग्रंथि कहां पर स्थित होती है? तो क्या सही आंसर हो जाएगा? पीयूष ग्रंथि कहां पर स्थित होती है? ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही आंसर हो जाएगा, वन सही आंसर हो जाएगा, मस्तिष्क में पीयूष ग्रंथि स्थित होती है। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। स्वस्थ मनुष्य की सामान्य रक्त शर्करा उपवास, उपवास मतलब खाली पेट में कितनी होनी चाहिए? क्या हो जाएगा सही आंसर? स्वस्थ मनुष्य की रक्त शर्करा कितनी होनी चाहिए? तो सही आंसर हो जाएगा उपवास, खाली पेट आपकी जो है रक्त शर्करा सत्तर से सौ के बीच में होनी चाहिए, खाली पेट की बात हो रही है, सत्तर से सौ के बीच में, ठीक है। अगला प्रश्न ये रहा आपकी स्क्रीन पर। यदि एक पेड़ में जिसके तने का अनुप्रस्थ परिच्छेद करने पर पचास घेरे दिखाई देते हैं तो उसकी आयु क्या होगी? तो क्या हो जाएगा सही आंसर? पेड़ की आयु क्या हो जाएगी? पचास घेरे, एक घेरा एक साल, दो घेरे दो साल, पचास घेरे मतलब पचास साल। ऑप्शन नंबर फोर इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तेरह देख लेते हैं, ये रहा आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर तेरह। प्याज निम्नलिखित में से किसका विकसित या अतिशोधित रूप है? बताइए किसका विकसित रूप है प्याज। क्वेश्चन नंबर तेरह का सही आंसर क्या हो जाएगा? तो सही आंसर है तना। ऑप्शन नंबर दो यहां पर सही आंसर है, प्याज जो है तना का अधिशोधित विकसित रूप है। क्वेश्चन नंबर चौदह देख लेते हैं, ये रहा आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर चौदह। मक्के में परागण कैसे होता है? क्या हो जाएगा सही आंसर? मक्के में परागण कैसे होता है? क्वेश्चन नंबर चौदह का आंसर क्या हो जाएगा? तो हवा द्वारा संकरण परागण से मक्के में जो है परागण होता है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह देख लेते हैं, ये रहा आपकी स्क्रीन पर, ये लीजिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह। रेडियोलॉजिस्ट आंतों की का सीधा एक्सरे किरण फोटोग्राफ सामान्यतः क्यों नहीं लेते? बताइए आंतों का सीधा एक्सरे क्यों नहीं किया जाता? क्या हो जाएगा सही आंसर? तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह का सही आंसर है आपका ऑप्शन नंबर तीन, एक्सरे बिना अच्छा प्रतिबिंब बनाए आंतों के पार निकल जाती है, इसलिए रेडियोलॉजिस्ट आंतों का सीधा जो है एक्सरे नहीं करते हैं। अगला क्वेश्चन ये रहा, आपकी स्क्रीन पर। मानव शरीर में डिहाइड्रेशन निम्न पदार्थों की कमी के कारण होता है, बताइए इनमें से किस कमी पदार्थ की कमी के कारण मानव शरीर में डिहाइड्रेशन होता है? तो सही आंसर हो जाएगा जल, ऑप्शन नंबर फोर। पानी कम पिएंगे तो आपको डिहाइड्रेशन का शिकार होना पड़ेगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह ये रहा आपकी स्क्रीन पर। निम्नलिखित में से कौन सा पक्षी आकार में सबसे बड़ा होता है? तो सभी को पता है ऑप्शन नंबर तीन शुतुरमुर्ग यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर अठारह ये रहा आपकी स्क्रीन पर। परखनली शिशु के संबंध में कौन सा तथ्य सत्य है, बताइए। क्वेश्चन नंबर अठारह क्या हो जाएगा आंसर? तो सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर चार यहाँ पर सही हो जाएगा। अंडे का निषेचन मां के शरीर के बाहर होता है, परखनली शिशु के बारे में ये क्वेश्चन, ये जो है कथन सत्य है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर उन्नीस, किसी वृक्ष की आयु का निर्धारण करने के लिए किसके आधार पर निर्धारण किया जाता है? अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था। उन्नीसवें का क्या आंसर हो जाएगा? विकास वलय, जितने घेरे उतने साल की उम्र हो जाएगी यदि आप तने को काटेंगे तो। विकास वलय इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बीस देख लेते हैं, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर बीस, मानव में गुर्दे का रोग किसके प्रदूषण से होता है, बताइए क्या आंसर सही हो जाएगा। चार ऑप्शन आपके सामने है, तो कैडमियम इसका सही आंसर हो जाएगा, पहला सही आंसर हो जाएगा। कैडमियम के कारण मानव मानव शरीर में गुर्दे का रोग, गुर्दे में प्रदूषण होता है, याद रखना। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। किस पौधे के फलों को भूमि के नीचे पाया जाता है, बताइए कौन सा फल भूमि के नीचे पाया जाता है, क्या हो जाएगा सही आंसर इक्कीस का? तो मूंगफली इसका सही आंसर है, ऑप्शन नंबर तीन। मूंगफली जो है फल है, ये फल नहीं है, ये भी भूमि के नीचे पाया जाता है, गाजर भी भूमि के नीचे, प्याज भी भूमि के नीचे, लेकिन मूंगफली फल है इसलिए मूंगफली इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बाईस देख लेते हैं, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। साइलेंट वैली में दुर्लभ और नष्टप्राय पशु कौन सा है? तो क्या हो जाएगा सही आंसर? साइलेंट वैली में दुर्लभ और नष्टप्राय पशु, ऑप्शन नंबर तीन, शेर की पूंछ जैसा मैकाक्यू, बंदर बंदर टाइप का रहता है, इसका आप गूगल पर सर्च कर सकते हैं, शेर की पूंछ जैसा मैकाक्यू। अगला क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर। एक्सो जीव विज्ञान में निम्नलिखित में से किसका अध्ययन किया जाता है? एक्सो जीव विज्ञान में निम्नलिखित में से किसका अध्ययन किया जाता है? तो क्या हो जाएगा सही आंसर? बाह्य ग्रहों तथा अंतरिक्ष में जीवन का अध्ययन किया जाता है एक्सो जीव विज्ञान के अंतर्गत। अगला क्वेश्चन ये देखिए, क्वेश्चन नंबर चौबीस, जंतुओं में वह एंजाइम प्रणाली नहीं होती जिसके आधार पर वह डैश से ऊर्जा प्राप्त कर सकें, क्या हो जाएगा सही आंसर? तो जंतुओं में चौबीसवीं का आंसर हो जाएगा पानी। ऐसी एंजाइम प्रणाली नहीं होती जो पानी से ऊर्जा प्राप्त कर सके जंतु। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर पच्चीस, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। क्लोन की कॉलोनी क्या है इनमें से? जो चार ऑप्शन दिए हैं, क्लोन की कॉलोनी इनमें से क्या है, क्या हो जाएगा सही आंसर? तो क्वेश्चन नंबर पच्चीस का सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर तीन, एक समान अनुवांशिक संगठन वाली कोशिकाओं को क्लोन की कॉलोनी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, ये आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर छब्बीस, कीटों द्वारा परागित फूलों में परागण होते हैं, क्या होते हैं, क्या आंसर सही हो जाएंगे? परागण कैसे होते हैं, परागकण कैसे होते हैं कीटों द्वारा परागित फूलों के? तो सही आंसर हो जाएगा इसका क्वेश्चन नंबर छब्बीस का रफ या चिपचिपे, रुक्ष और चिपचिपे, ऑप्शन नंबर दो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, एसबेस्टोस द्वारा फैलाया जाने वाला रोग कौन सा है? क्या हो जाएगा सही आंसर बताइए। एसबेस्टोस द्वारा फैलाया जाने वाला रोग कौन सा है? ऑप्शन नंबर तीन, अतिसार। अतिसार इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस देख लेते हैं, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। आंख में वर्ण दर्शन, कलर विजन निम्नलिखित में से किसकी मौजूदगी से प्रभावित होता है बताइए। कलर विजन किसकी मौजूदगी से प्रभावित होता है, क्या हो जाएगा सही आंसर? तो शंकु या कोन, ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं, ये लीजिए अगला प्रश्न ये रहा आपकी स्क्रीन पर। उनतीसवां नंबर क्वेश्चन, चाय पत्तियों का संसाधन या फिर प्रोसेसिंग में से कौन सी अभिक्रिया नहीं अपनाई जाती बताइए। इनमें से कौन सी अभिक्रिया चाय की प्रोसेसिंग में नहीं अपनाई जाती? उनतीसवें नंबर क्वेश्चन, तो किंडवन नहीं अपनाया जाता, ऑप्शन नंबर तीन, किंडवन नहीं करते चाय बनाने के समय में, ठीक है, किंडवन नहीं करते हैं। क्वेश्चन नंबर तीस देख लेते हैं, सर्वाधिक प्रकाश संश्लेषी क्रियाकलाप कहाँ चलता है बताइए। सर्वाधिक प्रकाश संश्लेषी क्रियाकलाप कहाँ चलता है? क्वेश्चन नंबर तीस का सही आंसर क्या हो जाएगा? तो प्रकाश के नीले एवं लाल क्षेत्र में, ऑप्शन नंबर वन सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर इकतीस, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। एड्स वायरस क्या होता है, इनमें से जो ऑप्शन दिए हुए हैं, एड्स वायरस क्या होता है? क्वेश्चन नंबर इकतीस का क्या आंसर हो जाएगा? तो दोहरी सूची डीएनए, ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। दोहरी सूची डीएनए एड्स वायरस होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर बत्तीस, शराब पीकर वाहन चलाने के लिए श्वसन परीक्षण में यातायात पुलिस क्या इस्तेमाल करती है? तो शराब पीकर यदि आप वाहन चलाएंगे और पुलिस आपको पकड़ लेगी तो वो कैसे पता लगा लेगी? Option number A, potassium dichromate sulphuric अम्ल से वो आपको पता लगा लेगी, ठीक है, कि आप शराब पी के गाड़ी चला रहे हो। अगला क्वेश्चन देखें, तैतीस, एंग्लो न्यूबियन किसकी नस्ल है बताइए भैया। एंग्लो न्यूबियन किसकी नस्ल है? तैतीस, तो एक बकरी की नस्ल है, ऑप्शन नंबर दो सही आंसर हो जाएगा। एंग्लो न्यूबियन एक बकरी की नस्ल है। क्वेश्चन नंबर चौंतीस, ये आपकी स्क्रीन पर। किस किस्म की मिट्टी में जिप्सम का प्रयोग करके उसे फसल उगाने में उपयुक्त बनाया जा सकता है? तो क्या हो जाएगा सही आंसर इस प्रश्न का? चौंतीसवें का क्या सही आंसर है? तो ऑप्शन नंबर दो अम्लीय, अम्लीय इसका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर पैंतीस, निम्नोक्त में से कौन सा स्त्रीलिंग हार्मोन से बताइए। स्त्रीलिंग हार्मोन्स कौन सा है? तो एस्ट्रोजन स्त्रीलिंग हार्मोन से, ऑप्शन नंबर एक यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छत्तीस, सामान्य प्रयोग में लाए जाने वाला मसाला लौंग कहाँ से प्राप्त होता है? तो लौंग कहाँ से प्राप्त होता है बताइए। क्वेश्चन नंबर छत्तीस का सही आंसर क्या हो जाएगा? तो फूल की कली से प्राप्त होता है लौंग, याद रखना, फूल की कली से। क्वेश्चन नंबर सैंतीस देख लेते हैं, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। कठोर शारीरिक श्रम करने वाले श्रमिकों की हथेलियों तथा तलवों की त्वचा मोटी हो जाने का कारण क्या है? तो क्या आंसर हो जाएगा? तो इसका सही आंसर है आपका मोटा अवतत्वक ऊतक जमा हो जाता है, इसलिए उनकी हाथों की त्वचा मोटी हो जाती है, याद रखना। क्वेश्चन नंबर अड़तीस देख लेते हैं, थर्टी एट, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। मानव का सामान्य रक्त शुगर स्तर कितना होता है? तो सभी को पता है मानव का सामान्य रक्त शुगर स्तर कितना होना चाहिए। अड़तीसवें क्या आंसर हो जाएगा? अस्सी से नब्बे मिलीग्राम डेसिमल रक्त शुगर। शुगर की ठीक है, ब्लड शुगर की बात हो रही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर उनतालीस, सूत्र कणिका या माइक्रोकॉन्ड्रिया निम्नलिखित में से किसका केंद्र होती है? क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन का क्या सही आंसर हो जाएगा? तो सही आंसर हो जाएगा कोशिकी श्वसन, ऑप्शन नंबर फोर कोशिकी श्वसन इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चालीस देख लेते हैं, दस क्वेश्चन और बचे हैं आपके। प्रतिजैविक पेनिसिलिन निम्नलिखित में से किससे प्राप्त होता है? तो पेनिसिलिन किससे प्राप्त होता है? तो सभी को पता है कवक, कवक इसका सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर दो राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इकतालीस, पादपों पौधों में वाष्पोत्सर्जन उस स्थिति में अधिक तीव्र गति से होगा जब क्या होगा? इनमें से क्या कंडीशन होगी कि वाष्पोत्सर्जन अधिक गति में होगा? तो सम, यदि आपका वातावरणीय अवस्था शुष्क होगी तो वाष्पोत्सर्जन ज्यादा होगा, पानी ज्यादा उड़ेगा, ह्यूमिडिटी ज्यादा होगी तो, ठीक है। क्वेश्चन नंबर बयालीस, यक्ष्मा के विरुद्ध निम्नलिखित में से कौन सी औषधि असरकार है या प्रभाव है? बताइए, यक्ष्मा के विरुद्ध कौन सी औषधि प्रभावशाली है? तो स्ट्रेप्टोमाइसिन यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा, स्ट्रेप्टोमाइसिन यक्ष्मा के लिए यूज होती है। <clears throat> क्वेश्चन नंबर तैंतालीस, निम्नलिखित में से किस विटामिन की कमी के कारण मसूड़ों से रक्त आना और दांत हिलने लगते हैं? बताइए। तो सभी को पता है, यदि खट्टे फल कम खाओगे विटामिन सी की कमी से आपके दांत हिलने लगेंगे और बदबू आने लगेगी मसूड़ों में से, पायरिया हो जाएगा, पायरिया। जोड़ों में मूत्राम्ल क्रिस्टल जमा होने के निम्नलिखित में से कौन सा रोग पैदा हो जाएगा यदि जोड़ों में मूत्राम्ल क्रिस्टल जमा हो जाएगा? चवालीसवें का क्या आंसर हो जाएगा? तो गाउट हो जाता है, गाउट, गाउट हो जाता है यदि जोड़ों में मूत्राम्ल क्रिस्टल जमा हो गए। क्वेश्चन नंबर छियालीस, पैंतालीस, मुख शोधनों माउथ वॉशों में और तथा टूथपेस्टों में कौन सा यौगिक पाया जाता है? बताइए। माउथ वॉश और टूथपेस्ट में कौन सा यौगिक पाया जाता है? तो हाइड्रोजन पेरोक्साइड, ऑप्शन नंबर तीन यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छियालीस, जो प्राणी अपनी आंखों के रूप में ध्वनि का इस्तेमाल करते हैं, बिल्कुल सभी को पता है, चमगादड़ का सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, सोनार इसी पे काम करता है। अगला क्वेश्चन, स्वास्थ्यवर्धक औषधि संपादकों में उत्पादन में व्यापक रूप से प्रयुक्त स्पाइरुलिना निम्नलिखित में से क्या होता है? बताइए, स्पाइरुलिना क्या होता है ये पूछा गया, सिंपल सा बताइए। चार ऑप्शन आपके सामने जो दिए हैं, स्पाइरुलिना इनमें से क्या हो जाएगा? तो बैक्टीरियम, ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा, बैक्टीरियम। और इसके बाद अड़तालीसवां क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर, आंत्रज्वर किसके कारण पैदा होता है? बताइए, आंत्रज्वर किसके कारण पैदा होता है? जीवाणु, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा रुधिर वर्ग विश्वव्यापी अदाता है? बताइए, कौन सा विश्वव्यापी अदाता है? क्या हो जाएगा इस प्रश्न का सही आंसर 49 का? तो ए बी इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन। और ये आज का अंतिम क्वेश्चन है, इसका आंसर आप लोगों को खुद देना है। शलाकाकार जीवाणु रॉड शेप्ड बैक्टीरिया को क्या कहा जाता है? ये हो गए हमारे 50 क्वेश्चन पूरे, इसका आंसर जरूर देना पचासवें का। रॉड शेप्ड बैक्टीरिया या फिर शलाकाकार जीवाणु को क्या कहा जाता है? टोटल 250 क्वेश्चन करवाऊंगा भैया, तो बने रहना वीडियो के साथ, ठीक है। अगले पार्ट का इंतजार करो, इस वीडियो को शेयर करो यदि आपको और पार्ट चाहिए। बहुत सारे अच्छे अच्छे क्वेश्चन हैं हमारे पास, टोटल 250 जीव विज्ञान के क्वेश्चन कराऊंगा, biology क्वेश्चन कराऊंगा। मिलता हूं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए बने रहिए और आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद दोस्तों।